नमस्कार में दिक्षा सिंग और बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है शादी एक ऐसा मौका है जब हर कोई बेस्ट दिखना चाता है खासतोर पर दुलहने सिर से लेकर पैर तक खूपसूर दिखने में कोई कसर नहीं छोड़ती टेंशन तब हो सकती है जब दूले की हाइट से दुलहन की हाइट मैच ना करे यानि दूलहा ज्यादा लंबा हो अगर आपके साथ भी ऐसी समस्या है तो आप कुछ ट्रिक्स फॉलो कर सकती है लहंगे और ब्लाउस के बीच रखें गया हाइट का इल्यूजन देने के लिए मिडी रीफ की लंबाई ज्यादा दिखनी जरूरी है इसके लिए लहंगे को नाभी के आस पास पहने याद रखें कि ब्लाउस और लहंगे के बीच 3-4 इंच का गैब दिखें लहंगे के अमब्रॉइडरी लहंगे में भारी भरकम एमब्रॉइडरी बड़े प्रिंट और आप आपको और कम हाइट का दिखाते हैं इसलिए बारी कड़ाई या वर्क वाला लहंगा चुने लहंगे का बॉर्डर हमेशा याद रखें कि लहंगे का बॉर्डर जितना चौड़ा होगा आपकी हाइट उतनी ही कम दिखने लगेगी कोशिश करें कि जो लहंगा चुने उसमें बॉर्डर ही ना हो या फिर पतला बॉर्डर हो लहंगे की लंबाई लहंगे की लंबाई भी सोथ समझ कर चुने आपके लहंगे की लंबाई आपकी नाभी से शुरू होकर पैरों के कुछ इंच नीचे तक होनी चाहिए लहंगा आपको अच्छी तरह से फिट होने वाला भी होना चाहिए वरना आप मोटी दिखेंगी ब्लाउज ब्लाउज में गले का चुनाओ भी काफी इंपोर्टेंट है बंद गला पहनने से आपकी गरदन छोटी दिखेगी और लुग बिगड़ जाएगा ऐसा ब्लाउज पहने जिसमें आपकी कॉलर बोन दिखाई दे ब्लाउज का गला यूज शेप या वी नेक का ठीक रहेगा ज्वेलरी अगर आपकी लंबाई कम है तो ज्वेलरी भी सोच समझ कर चुननी चाहिए अगर आप भारी भर कम और बोल्ड ज्वेलरी चुनेंगी तो हाइट कम दिखेगी एक ही चीज बोल्ड रखें अगर इयरिंग बड़े हैं तो नेकलेस को हलका रखें रंग का चुनाओ लेहंगे में अब हलके रंग ट्रेंड में है लेकिन अगर आपकी हाइट कम है तो हलके और न्यूटरल शेड्स ना चुने आप डार्क, पिंक, रेड और बरगंडी जैसे कलर्स को चुन सकती है हेयरिस्टाइल हेयरिस्टाइल दुलहन के लुक में काफी एहम रोल निभाती है हाइबन से लंबाई का इल्यूजन मिलता है साथ ही फीचर्स भी शार्प दिखते हैं इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसी तरह के अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ